Very good evening friends, TechnoRYZ में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज हम लोग glued joint manual chapter number 2 हमने पढ़ा था लास्ट लेक्चर में। तो हम पॉइंट टू पॉइंट थ्री जो है हमने बेसिकली कंप्लीट कर लिया था। 2.3 का हेडिंग आप देख सकते हैं, फैब्रिकेशन और असेंबली। बेसिकली चैप्टर आप देख लीजिए, चैप्टर का नाम ही मैं आपको दिखा देता हूँ, fabrication and assembly of glued joint. इसमें पहला स्टेप हमने जो पढ़ा था that was pre fabrication work, that was pre fabrication work, हमने उसको कंप्लीट किया। उसके बाद में हमने 2.2 में प्रिकॉशंस ड्यूरिंग फैब्रिकेशन, फैब्रिकेशन के दौरान ग्लूड बनाने के दौरान क्या सावधानियां बरतनी है हमने उसके बारे में पढ़ा। और अब हम पढ़ रहे हैं, इसके बाद हमने पढ़ा फैब्रिकेशन के दौरान, फैब्रिकेशन असेंबली के दौरान क्या होता है वो 2.3 में हमने पढ़ा। और अब हम जो है उसके आगे जो है नेक्स्ट स्टेप में दोस्तों, नेक्स्ट स्टेप में हम लोग, अ, पढ़ रहे हैं हमारा आज का जो है पॉइंट है मार्किंग। मार्किंग पढ़ेंगे हम लोग, ठीक है। तो मार्किंग हम लोग अभी पढ़ रहे हैं, so let us go through it. तो मार्किंग में क्या है देखिए दोस्तों, 2.4 जिसके अंदर सब हेडिंग है 2.4.1 marking of glued joints by manufacturer, यानी मार्किंग कौन करेंगे, मैन्युफैक्चरर मार्किंग करेंगे, ठीक है। तो क्या कहा जा रहा है इसके बारे में जरा एक बार देख लेते हैं हम लोग। Every glued joint shall have distinctive mark indicating the glued joint number, month and year of manufacturing and the code of the manufacturer. यानी इसके अंदर क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट है दोस्तों मार्किंग के अंदर। पहला है आपका glued joint number, first one is glued joint number. दूसरा है कौन से मंथ में और कौन से ईयर में मैन्युफैक्चर किया गया वो पर्टिकुलर Glued Joint और किस मैन्युफैक्चरर ने बनाया उसका code, code of the manufacturer, ठीक है। तो यहाँ पे उन्होंने इसको समराइज करने के लिए हमको यहाँ पे दिखाया हुआ है, जैसा आप देख सकते हैं ये बॉक्स में आप देखें, ये जो 4 टाइम्स एक्स है that is ये जो है शुरुआत वाले जो है आप देख सकते हैं कि ये जो है ना 4 डिजिट, ये, ये Glued Joint नंबर है। उन्होंने समझाने के लिए हमको फोर एक्स बता दिया, यहाँ पे कुछ नंबर होंगे, 4 डिजिट नंबर तो ऐसा हो सकता है ये, ठीक है। इसके बाद में मंथ, ईयर और ये ट्रिपल ए यानी कि कोड ऑफ द मैन्युफैक्चरर, ये इस प्रकार का सिंबॉलिकली ये होगा, ठीक है। फिर बाद में क्या कहा जा रहा है, दिस मार्किंग यानी ये जो Glued Joint की marking, this marking should be embossed on the gauge and non-gauge face sides of the head of the rail of glued joint at 300 millimeters away from the end, uh, from the one end of fish plate by punching without causing any damage to rail in letters or digits of 6 millimeters height at a depth of 10 millimeters from the top of vertical face of rail as indicated in figure five. Figure five देखेंगे तो इसके अंदर आपको सारी चीजें दिख जाएगी, लेकिन मैं पहले इसके पहले इसको रीड आउट फिर से कर देता हूँ। क्या कहा है, ये जो मार्किंग होगी, मार्किंग में क्या क्या चीजें होंगी, पहले उन्होंने ये बताया कि भाई यहाँ पे कुछ Glued Joint का नंबर होगा, ये जो फोर टाइम्स एक्स दिख रहा है यहाँ कोई नंबर होगा। उसके बाद में किस महीने में बना वो एम एम हो गया, कौन से साल में बना टू डिजिट वाई वाई हो गया, और जो ट्रिपल ए लिखा है ये बेसिकली उन्होंने बताया कि मैन्युफैक्चरर को जो कोड दिया जाएगा वो कोड यहाँ पर होगा। अब ये कहाँ कहाँ मार्किंग करेंगे इसका सवाल था, तो उसके लिए क्या कह दिया, this marking should be embossed on the gauge and non gauge face sides of the head of the rail. जो Glued Joint हम बनाएँगे उसमें जो रेल होगी उसके गेज फेस और नॉन गेज फेस पे ये बनाई जाएगी। और कहां पे बनेगी, at 300 mm away from the one end of fish plate. Fish plate से 300 mm की दूरी पर, at 300 mm away from the one end of the fish plate, fish plate के एक किसी छोर से 300 mm की दूरी पर लगेगा। कैसा होगा ये, पंचिंग की जाएगी by punching without causing any damage to rail. Punching किया जाएगा रेल के अंदर। लेटर की हाइट क्या होगी, 6 mm की हाइट होगी, जो फॉन्ट की हाइट होगी, टेक्स्ट की हाइट, और रेल का जो वर्टिकल फेस है उससे 10 mm नीचे रहेगा, 10 mm from top of vertical face of rail. ठीक है, ये सारी की सारी चीजें जो यहाँ पे बताया है उन्होंने इसको फिगर फाइव में दर्शाया है। हम आपको फिगर फाइव दिखाते हैं अभी। ये देखिए दोस्तों, आपके सामने आपकी स्क्रीन पर फिगर फाइव मैंने रखा है। ठीक है, तो यहाँ पर आप गौर से देखें तो you can very clearly see जो भी चीजें यहाँ पे उन्होंने बताई है, एक एक चीज हम देख सकते हैं। ये हो गया हमारा Glued Joint, ये देख रहे हैं आपको Glued Joint है ना, एंड पोस्ट दिखा, glued joint, glued insulated rail joint लिखा है ना उन्होंने, ये हो गया आपका Glued Joint. अब इसके अंदर जो है ये आपकी रही फिश प्लेट, ये रही आपकी फिश प्लेट। ठीक है, अब इधर से कि इसका जो Glued Joint की जो फिश प्लेट लगी है, इस फिश प्लेट से 300 mm की दूरी पर, 300 mm की दूरी पर गेज फेस साइड और नॉन गेज फेस साइड दोनों तरफ, gauge face as well as non gauge face. देखो यहाँ पर भी दिखा रहा है, यहाँ पर भी दिखा रहा है। ठीक है, क्या करेंगे, मार्किंग करेंगे Glued Joint की। और क्या बताया उन्होंने, भाई जो हाई हेड होगा ना, टॉप सरफेस होगा 10 mm उससे नीचे होगा टेक्स्ट, और जो लेटर आप लिखेंगे, लिखावट जो आपकी होगी वो होगा 6 mm मार्किंग साइज। यानी मैं आपको अपने तरीके से इसको आपको बताता हूं। तो ये मान के चले मेरी रेल का हेड है, पूरी मैं रेल पहले बना देता हूं ताकि फिर बाद में आपको समझने में दुश्वारी ना हो। Just assume that like what I am trying to say, ये रही आपकी रेल की हेड और इसे फुट, सामने से ऐसे ही दिखाई देगा ना। तो अब ये जो है, ये हेड जो है ना, हेड से क्या कह रहे हैं, हेड से आपका 10 एम एम छोड़ दिया जाएगा, बिल्कुल ऊपर पे नहीं लिखा जाएगा, 10 एम एम छोड़ दिया जाएगा ऊपर से। और फिर इसमें ये जो पोर्शन है ना, इसके अंदर 6 एम एम हाइट से यहाँ पे लिखावट होगी। यानी कि मैं इसको अगर ऐसा बना दूं तो ज्या-, ज्यादा अच्छा होगा कि बिल्कुल ऐसा समझ लें आप, ये कुछ इस प्रकार से यहाँ लिखावट होगी, ठीक है। और ये आपकी जो फिश प्लेट होगी ना, जो आपकी फिश प्लेट होगी, वो जो फिश प्लेट होगी, जैसे कि फि-, फिश प्लेट आपकी जो भी होगी, तो फिश प्लेट से छह तीन सौ एम एम छोड़ के बनाना है इसको। ये, ये मैं थोड़ा सा फिश प्लेट का थोड़ा सा हिस्सा, ये वाला जो पार्ट है ना, ये दिखा रहा हूँ। तो ये यहाँ पे मेरा कहने का मतलब यहाँ पर ये है कि ये जो फिश प्लेट होगी, फिश प्लेट से 300 एम एम, ये डिस्टेंस 300 एम जो इन्होंने लिखा 300 एम एम, ये लिखावट है, ये लिखावट से फिश प्लेट का कोई एक एंड से 300 एम की दूरी पर ये Glued Joint की मार्किंग होगी, दोनों तरफ होगी, गेज फेस साइड भी होगी, नॉन गेज फेस साइड भी होगी, जैसा भी हम लोगों ने पढ़ा बिल्कुल वैसा ही है, ठीक है। आई बस समझ, तो ये हो गया आपका location of marking on glued joint, glued insulated rail joint, जिसको शॉर्ट फॉर्म में हम Glued Joint कहते हैं। अभी आपने देख लिया किस प्रकार से मार्किंग थी, फिगर 5 हमने देखा। अब आगे देखें, the first 4 digits indicate the glued joint number. जो 4 डिजिट मैंने ऑलरेडी बता दिया, यहाँ पे जस्ट रिपीट करा। 4 digits indicate glued joint number starting from, number कैसा होगा, starting from triple zero one for first joint of every month. हर महीने का जो पहला जॉइंट होगा उसका नंबर होगा ट्रिपल जीरो वन। फिर बाद में the next 2 digits month of manufacturing, यानी इसकी बात चल रही है, तो ये आपका हो गया मंथ ऑफ मैन्युफैक्चरिंग हो गया, ठीक है नहीं, ये हो गया month of manufacturing. Next 2 digits month of manufacturing followed by, followed by last 2 digits of the year of manufacturing ना। जैसे 2024 है तो यहाँ पे 24 आएगा, 2020 है तो 20 आएगा, 99 है तो 99 आएगा, है कि नहीं, 1999 है तो 99, इस प्रकार से 2 डिजिट लास्ट के जो होंगे वो। फिर बाद में क्या कहा जा रहा है, एंड के जो 3 डिजिट्स है, the end letter shall be, 3 ऐसा उन्होंने नहीं कहा, जो भी मैन्युफैक्चरर को कोड जैसा भी आरडीएसओ ने असाइन किया होगा, the end letter shall be code of the manufacturer. कौन असाइन करेगा उसे, ये कोड को QAP, quality assurance civil directorate, directorate of RDSO, quality assurance civil directorate of RDSO इनको असाइन करते हैं, ठीक है। तो ये मार्किंग के से रिलेटेड आपका हो गया। लेकिन ये कौन से, अ, Glued Joint, अ, मार्किंग है जो कि मैन्युफैक्चरर ने बनाया है। देखिए आप कैटेगरी क्या है यहाँ पर, marking of glued joint by manufacturer, जो Glued Joint मैन्युफैक्चरर है उसके द्वारा मार्किंग की बात चल रही है। फिर अब दूसरी बात चलेगी हमारी, नेक्स्ट हमारा है marking of glued joint by inspecting authority. Marking of glued joints by inspecting authority, यानी कि पर्टिकुलर किसी सप्लायर ने या Glued Joint बनाया और उसके बाद में वो कोई इंस्पेक्टिंग अथॉरिटी हमारी है रेलवेज की, जो उसकी जाँच कर रही है, निरीक्षण कर रही है और अकॉर्डिंगली उसको मार्क करना है। ठीक है, तो उसके लिए क्या गाइडलाइंस है जरा उसको भी देख लिया जाए। क्या कहा जा रहा है, every glued joint, every glued joint shall have distinctive inspection mark of inspecting agency. जो भी मैन्युफैक्चर, जो भी Glued Joint की इंस्पेक्शन की जाएगी इंस्पेक्टिंग अथॉरिटी द्वारा, तो उसके ऊपर एक डिस्टिंक्टिव इंस्पेक्शन मार्क जो है इंस्पेक्टिंग अथॉरिटी द्वारा, इंस्पेक्टिंग एजेंसी द्वारा मार्क किया जाएगा। कहाँ मार्क होगा? This marking should be embossed on the gauge and non-gauge face sides of the head of the rail of the glued joint at 300 millimeters away from the another end of fish plate by punching without causing any damage to rail. Without causing any damage to rail. ठीक है, बिल्कुल वैसा ही तरीका है जैसा बताया था वैसा ही, लेकिन यहाँ थोड़ा सा फर्क क्या है जरा आपको मैं बताऊँगा अभी आपको। From the another end of fish plate by punching without causing any damage to rail in letters same uh, or letters or digits or 6 millimeters height at a depth of 10 millimeters from top of vertical face as indicated in figure 5. अब आप कहेंगे कि दोनों में फर्क क्या है? अब आप कहेंगे कि दोनों में फर्क क्या है भाई? जो यहाँ पर उन्होंने कहा था कि marking of glued joints by manufacturer, marking of glued joints by inspecting authority, बराबर। तो आप कहेंगे कि फर्क क्या है? फर्क दोस्तों देखो, मैं आपको फिगर 5 में फिर लेकर चलूँगा, फिर आपको समझ में आएगा कि फर्क क्या है। ठीक है, देखिए दोस्तों मैं वापस से आपको फिगर 5 में लेकर आया हूं। यहाँ पर आप देखें कि जब शुरुआत में हम पढ़ रहे थे जब मैन्युफैक्चरर द्वारा मार्किंग में, तो उन्होंने कहा था कि फिश प्लेट के किसी एक एंड से 300 एमएम की दूरी पर ये जो भी तरीका बताया था उस तरीके से मार्किंग करना, तरीका तो हमने आपको बता, बता दिया था। अब यहाँ देखिए पहला जो पैरा था 2.4.1 A, that is marking of glued joint as per, as per, as marked by manufacturer of glued joint, उसको सिंगल स्टार उन्होंने दिया है। तो वो ये, ये समझो यहाँ पर आ गया, मैंने ये जो स्टार मार्क किया 300 एमएम की दूरी पे, समझो मैं समझाने के लिए यहाँ पे आ गया। ठीक है, गेज फेस में भी होगा, नॉन गेज फेस साइड में भी होगा, यहाँ दिखेगा नहीं तो आपको समझा रहे हैं। दूसरा क्या कह रहे हैं देखिए आप, दूसरा वो कह रहे हैं double star marking of on glued joint as per para 2.4.1 B, यानी कि क्या है, marking of glued joint as per inspecting agency द्वारा, इंस्पेक्टिंग अथॉरिटी द्वारा जो मार्किंग हुई, इसको डबल स्टार दिया है। तो वो यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पे डबल स्टार देखिए 300 एमएम की दूरी पर। तो यहाँ पर क्या होगा, ये 300 एमएम की दूरी के बाद में यहाँ जो मार्किंग होगी दोस्तों, बेसिकली क्या है, एक ही Glued Joint पे एक बार मैन्युफैक्चरर ने मार्क किया उसका पूरा पर्टिकुलर आ गया, दूसरा जो है सील होगा इंस्पेक्टिंग एजेंसी का, उसका जो है दूसरे एंड में आएगा। यानी फिश प्लेट के दो एंड्स होते हैं ना, एक तरफ अगर मैन्युफैक्चरर ने मार्क किया है तो दूसरी तरफ कौन करेगा, इंस्पेक्टिंग एजेंसी उसे मार्क करेगी। बाकी सब कुछ दोस्तों बिल्कुल वैसा ही ज्यों का त्यों है, उसके अंदर किसी भी प्रकार का कोई फर्क नजर नहीं आता, बिल्कुल वैसा ही का वैसा है। ठीक है, तो ये छोटा सा डिफरेंस है, ये जरा आप लोग ध्यान में रखिए। ओके, तो देख लिया दोस्तों आप लोगों ने दोनों के अंदर का फर्क मैंने आपको बता दिया कि जो इंस्पेक्टिंग एजेंसी जो मार्क करेगी तो वो मार्किंग का बिल्कुल तरीका सब कुछ वैसे ही होगा, लेकिन क्या होगा, इंस्पेक्शन मार्क होगा इंस्पेक्टिंग एजेंसी का, बस इतना फर्क है। और अदर साइड पे होगा, एक तरफ मैन्युफैक्चरर साइड होगा, दूसरी तरफ इंस्पेक्टिंग जो एजेंसी का जो है तरीका वो मार्किंग होगा वो होगा। इसके बाद में पैरा 2.4.2 देख लेते हैं इसको भी जरा हम लोग। In order to indicate the UTS of the rail, coding as shown in figure 5 shall be done by approved enamel paint. क्या कहा? In order to indicate the UTS of the rail, coding as shown in figure 5 shall be done by approved enamel paint. यानी क्या कहा, कौन सी रेल है आपकी उसको अगर इंडिकेट करना है, in order to indicate the UTS of the rail, यानी कि 880 ग्रेड है या आपकी 710 यानी 90 यूटीएस है या आपकी 72 यूटीएस, कौन सी रेल है, तो क्या कहा, तो वो आपको जो है अप्रूव्ड इनेमल पेंट से coding as shown in figure shall be done by approved enamel paint. ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये हो गया आपका मार्किंग। इसके बाद पोस्ट फैब्रिकेशन वर्क, यानी हमारा अब देखिए नेक्स्ट टॉपिक है हमारा ये पोस्ट फैब्रिकेशन वर्क, यानी Glued Joint आपकी बन चुकी है, अब उसके बाद क्या काम करना है, तो क्या कहा जा रहा है, assembly jig should be covered with polyethylene sheet after fabrication of glued joint. आपने Glued Joint बना लिया, अभी आपका जो ग्लू है फ्रेश कंडीशन में है, डस्ट या कोई फॉरेन मटेरियल इसके कांटेक्ट में आएगा तो ये गेट, ये it will get contaminated, it will get contaminated. तो इसको क्या करना है, सिंपली असेंबली जिग होगी should be covered with polyethylene sheet, पूरा असेंबली जिग को जो है पॉलीथीन शीट से ढक दिया जाएगा। ठीक है, ये हो गया पोस्ट फैब्रिकेशन। अगला पॉइंट इसी में देख लेते हैं, curing. Curing, what is it? The assembled joint shall then be allowed to cure on the jig for at least 24 hours at room temperature without disturbance. क्या कहा, आपका जो ग्लू है, जैसे आपका जो सीमेंट होता है ना दोस्तों, जैसे हमारा जो सीमेंट होता है, सीमेंट को इनिशियल सेटिंग टाइम लगती है, फाइनल सेटिंग टाइम लगती है, उसके बाद में आपको उसको मॉइस्चर वगैरह देना होता है ताकि वो हाइड्रेशन प्रोसेस होते रहे, है कि नहीं। वो इनिशियल 7 डेज बहुत इंपॉर्टेंट बोलते नहीं क्या वो सब चीजें। यहाँ पर, यहाँ पर क्योरिंग का मतलब दोस्तों ये बिल्कुल भी नहीं है कि वहां पे उसके ऊपर आप पानी, यानी क्या दिमाग में हमारे क्या बैठा होता है, क्योरिंग बोला यानी पानी मारना, that is for concrete, that is for concrete, it is not for glued joint, because these are, uh, two different chemicals, resins and hardeners, है कि नहीं। तो ये दोनों का आपने मिक्स किया है तो इसके ऊपर पानी नहीं मारना है आपको, ठीक है, इसके ऊपर पानी नहीं मारना है। क्योरिंग यहाँ पर बोलने का मतलब है कि उसको उसी की कंडीशन में, जैसे कि हमारा सीमेंट के अंदर जो हम लोग सेटिंग के लिए छोड़ देते हैं ना थोड़ा समय, बिल्कुल यहाँ पर क्योरिंग मतलब कि ग्लू हार्डन हो, उसको क्योरिंग कहते हैं यहाँ पर। The assembled joint shall then be allowed to cure on the jig for at least 24 hours. कम से कम 24 घंटे जिग में इसी क्योर करने रखेंगे, 24 घंटा रूम टेम्परेचर पे बगैर किसी भी डिस्टर्बेंस के, विदाउट एनी डिस्टर्बेंस, ठीक है ना, उसको बिल्कुल भी छेड़ना नहीं है। जैसे एग्जांपल मैं आप लोगों को बताता हूँ, लाइक वी मेक कर्ड, हम दही बनाते हैं ना, दही है कि नहीं, तो दही बनाते तो दूध के अंदर जो कुछ भी हो उसके अंदर आपको आ, आ, क्या कहेंगे हम लोग उसको, आ, आ, कुछ थोड़ा सा कर्ड का पार्टिकल होता है, कल्चर जिसको हम लोग बोलते हैं, हम लोग डाल देते हैं। अब उसके बाद में डालने के बाद इट टेक्स सम टाइम ना कर्ड बनने के लिए, लेकिन अगर आपने उसको कहीं पर रखा हुआ है, उसके अंदर कल्चर भी ऑलरेडी है, लेकिन आपने उसको डिस्टर्ब कर दिया, मतलब उसको थोड़ा सा टच कर लिया या थोड़ा सा मूव ऑन कर दिया, तो आप देखते हैं ना कर्ड बराबर बनती नहीं है आपकी। ऐसे ही यहाँ पर भी है, यहाँ पर क्योरिंग पीरियड मतलब कि वो जिस हालत में हो उसको वैसे ही रखा जाए, किसी भी प्रकार की छेड़खानी करीबन कम से कम 24 घंटे तक रूम टेम्परेचर पे कोई छेड़खानी नहीं करनी है, उसको कोई टच नहीं करेगा। आगे क्या कहा जा रहा है इसी के अंदर, it shall be ensure that no moisture, oil or other deleterious materials come in contact with the assembled jig till it is cured. दूसरा प्रिकॉशन इसमें कहा जा रहा है कि भाई किसी भी प्रकार का मॉइस्चर यानी कि नमी, पानी, ऑयल या कोई डेलेटीरियस मटेरियल यानी फॉरेन ऑब्जेक्ट आपके असेंबल जिग के कांटेक्ट में नहीं आएगा जब तक उसकी क्योरिंग ना हो गई हो, जब तक आप इसकी क्योरिंग हो ना जाए। ठीक है, आई बात समझ में? ये ध्यान रखना। It shall be ensure that no moisture, oil and other deleterious material comes in contact with the assembled joint till it is cured. हो गया। अब इसके बाद में क्योरिंग हो गई आपकी, इसके बाद में आपके जो टू टूल्स हैं आपको उनको क्लीन करना होगा। We have to get it clean. तो नेक्स्ट टॉपिक है हमारा cleaning of tools. All tools and equipments used to to be cleaned of glue after the assembly of the joint. All, all tools and joints used to be clean, यानी उसको साफ करना है। ग्लू, जो भी ग्लू लगा होगा आपके टूल्स एंड इक्विपमेंट में, आपके जो जिग में, सारे के सारे क्या करना है आपको, उसको क्लीन करना। All tools and equipment use to be clean of glue after the assembly of the joint. जैसे हम लोग सीमेंट वगैरह में काम करते हैं, कुछ काम करते हैं कॉन्क्रीटिंग का, प्लास्टरिंग का, व्हाटएवर, जो भी हमारा जो टूल्स होते हैं, क्या करते हैं काम होने के बाद उसको क्लीन करते हैं ना, हाँ वहाँ पर पानी इस्तेमाल करके आप साफ कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ क्लीनिंग के आपके पास केमिकल्स होंगे, वो सारी चीजें इस्तेमाल करें, बस फर्क सिर्फ इतना ही होगा, ताकि हम लोग अगली बार जब यूज करेंगे तो we find it clean and we can make reuse it, we can reuse it, ठीक है ना। तो दोस्तों इस तरीके से हमारा ये चैप्टर नंबर टू जो है ना, जो रिमेनिंग पार्ट हमारा था ये है ना टू पॉइंट फोर से we have completed it, okay.